ये भैया कुछ भोपाल की लैंग्वेज में बोल के दिखा दो। ये है टाइगर का पावर। <laughs> ओह my God.
Hello,
Gwalior में कोई भी पंगा कुछ भी करवाना है कॉन्टैक्ट अभिषेक भाई।
ऐसा कुछ नहीं है, सब झूठ है, सब झूठ है।
<laughs> तो भाई VSTROM में हो गया हमारा पहला पंचर। यहाँ पे जंबो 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 से है मेरी खास दोस्ती। देखो देखो पिछली बार आए थे तो जंबो मेरे को भूला नहीं है अब तक। बैठ जा बेटा। Three time winner, dog show के विनर हैं भाई साहब अपने जंबो साहब। Bikes almost ready for tomorrow's ride. सारी लाइट वगैरह कल जो मच्छर मरे थे ना सारे बढ़िया तरीके से साफ़ हो चुके हैं। तीनों बाइक्स की विंडस्क्रीन एकदम चकाचक, ऑक्स लाइट पे भी बहुत सारे मच्छर थे वो भी एकदम साफ़ हो चुकी है। And we are ready to go. Tyre pressure check तीनों बाइक्स में, chain lube, chain clean done. तो भाई साहब बैग वगैरह सब तैयार। ये रहा अपना बैग, विशाल सर का बैग, रोहित सर आपका बैग कहाँ गया? वो रखा है सामने। फुल रेडी सर निकलने के लिए। Make life a ride.
Hello,
Gwalior में कोई भी पंगा कुछ भी करवाना है कॉन्टैक्ट अभिषेक भाई।
ऐसा कुछ नहीं है, सब झूठ है, सब झूठ है। सुनो, आपका ककनमठ मंदिर पैंसठ किलोमीटर है मात्र यहाँ से, सिक्सटी फाइव है।
वहां से, यहाँ से बस पैंसठ। अच्छा हुआ भाई ऐसा कि हम चले थे नेचर को थोड़ा सा चैलेंज करने, और जो भी नेचर को चैलेंज करता है नेचर उसको ऐसा धोता है, वही हमारे साथ आज हुआ है।
वो क्या?
हमारे दो प्रोग्राम थे, जैसे मैंने आपको चलने से पहले बताया था, मांडू बारिश इतनी ज़्यादा हो रही है और वाटर लॉगिंग इतनी हो रही है ना कि कहने की हद नहीं है। तीन चार राइडर यहाँ पे और आए कल रात को, कह रहे हैं भाई साहब हम जो फंसे हैं ना भोपाल के आसपास। फिर हमने सोचा चलो पंचमढ़ी चलते हैं। पंचमढ़ी का रास्ता भी फुल एकदम वाटर लॉगिंग हो रखी है। तो वही है, कितनी भी आप ट्राई कर लो, कितने भी प्लान बना लो, मगर जो ऊपर वाले का प्लान है ना उसके आगे सब फेल है। तो अभी फाइनली हम लोग निकल रहे हैं ग्वालियर से और हम लोग जा रहे हैं ओरछा, और दो तीन जगहें और हैं जहाँ पे अभिषेक भाई ने बताया कि हाँ यहाँ पे आप जाके थोड़ा सा एक्सप्लोर कर सकते हो, क्योंकि यार देखो आए हैं तो कहीं ना कहीं तो जाएंगे ही। अब रूम में बैठ के खाना पीना चल रहा है। कल हमारा डे ऑफ था, मतलब कल रेस्ट डे हमने लिया, मौज मस्ती करी खूब, मगर एक दिन दो दिन फिर बाइक पर आपको पता ही है राइडर की खुजली होती रहती है। भाई अब अपना काम हो गया बहुत ज़्यादा आसान, जब से ये सैडल स्टे लगवाए हैं। ये रखे बैग और बस ये दो स्ट्रैप्स इधर बांधने हैं, दो इधर बांधने और अपना काम छुट्टी। लाइफ थोड़ी सी इजी हो गई है। वैसे बैग जो मैं पहले इंटरसेप्टर पे कैरी करता था उसमें भी बहुत टाइम मेरे को लगता नहीं था, मगर चीज़ें अगर लाइफ में सिंप्लीफाई हो जाए तो भाई क्या दिक्कत है ना। सोडा मंगाऊँ? सोडा लेमन वाला, एकदम रिफ्रेश होके चलेंगे। चलो मिलता हूँ जल्दी।
आ रहा हूँ गुलाब जामुन खाने फिर से। चलो भाई साहब, ग्वालियर को आ गया टाइम बाय बाय बोलने का। और मौसम बड़ा बेईमान सा हो रहा है अभी। देखो अभी अब जब हम निकले हैं तो मौसम थोड़ा सा ठीक हो गया है। कल रात मेरे ख्याल से मतलब सुबह तीन बजे से बारिश हो रही है लगातार। क्या कर सकते हैं, अब देखते हैं जो भी होगा, मतलब कुछ ना कुछ तो एक्सप्लोर करेंगे ही करेंगे। यहाँ मेरे ख्याल से कोर्ट है, हाँ जी एक कोर्ट है, तभी भीड़ लग रही है और काले कोट वाले भी यहाँ पे बहुत दिख रहे हैं। तो अभी हम जा रहे हैं ओरछा। ओरछा तकरीबन सौ किलोमीटर के आसपास, मतलब थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है, I am not quite sure. सौ किलोमीटर के आसपास पड़ता है आपका ग्वालियर से। और मैप लगा रखा है विशाल सर ने, हम तो चल रहे हैं पीछे पीछे आराम से मज़े में एकदम। <laughs> टैंक फुल मैंने अभी करवा लिया और एक टैंक फुल कराया था घर से चलने पे, एक यहाँ पे कराया। अच्छी खासी चार सौ सवा चार सौ किलोमीटर की रेंज मिल जाती है और क्या चाहिए ज़िंदगी में भाई। बार बार पेट्रोल डलवाने से आपको छुटकारा मिल जाएगा, बड़ा टैंक होगा अगर बाइक का तो। चढ़ गए हम सीधा हाईवे पे। अब एक कांस्टेंट स्पीड मेंटेन करते हैं, at least hundred hundred ten, क्योंकि यार यहाँ के हाईवेज़ में भी ना आपको बहुत देख के चलना पड़ता है। जैसे ये भाई साहब जा रहे हैं, ये तो ठीक जा रहे हैं, पीछे क्या हुआ ऐसे ही जा रहे थे हस्बैंड वाइफ बैठ के, उस भाई ने एकदम बाइक इस लेन में काट दी ना, बाइक में शीशे लगे हैं, side view mirrors I mean to say, कुछ नहीं लगा है, एकदम भाई ने काट दी राइट में। आप पीछे से आ रहे हो, आपकी जिम्मेदारी आपको बचाना है, ऐसे सोच के चलते हैं। अरे कमाल, मोस्ट स्टाइलिश राइडर, बहुत ही बढ़िया। अरे तेरी सर जान ही ले डालोगे क्या आज? <laughs> भाई साहब देख रहे हो क्या स्टाइलिश लग रहे हैं, मज़े में एकदम पूरा मैच कर रहा है इनका एकदम, जो राइडिंग जैकेट है, हेलमेट और बाइक का कलर। खुशी होती है यार ये सब चीज़ें देख के। कोई भी इंजॉय कर रहा है ना, आपको भी उसके मतलब इंजॉयमेंट में खुश होना चाहिए। अच्छा है यार, जो दिल को आपके खुश करे चीज़ वो करो भाई, मेरे हिसाब से तो। चाहे दुनिया बोल रही है पागल हो, कोई बात नहीं भाई, पागल ठीक हूँ, कम से कम मैं तो खुश हूँ। वाह, एमपी के बारे में मैं बोलता हूँ ना, एमपी की जो ब्यूटी है, I am not sure whether this camera can justify ये जो ब्यूटी आई है ना पूरी, वाह वाह। ये देखो भाई साहब ब्यूटी, मज़ा ही आ जाएगा। इधर आपके पेड़ और इधर ये पहाड़ और बीच में रोड, और रोड पे बाइक, बाइक पे हम, और आप देख रहे हैं ये सुंदर सा वीडियो। जल्दी से सब्सक्राइब मारो भाई और लाइक मारो, भूल जाते हैं आप लोग बाद में। ओ भाई साहब सामने वेदर देखो क्या हो रखा है, मेरे को ऐसा लग रहा है बड़ी तगड़ी बारिश हो रही है आगे। वाह मज़ा आ गया।
हवा बहुत तेज़ चल रही है यार, बहुत तेज़ हवा चल रही है और विंड स्क्रीन से बहुत प्रोटेक्शन मिल रहा है मेरे को। ओवरऑल बहुत मज़ा आ रहा है राइड में यार, बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है इस वेदर में। वेदर अच्छा हो गया फिर से, वेदर एकदम ड्रास्टिक चेंज मारता है भाई आजकल एकदम। वेदर आजकल इंसानों की तरह हो गया। <laughs> आप भी कहेंगे सनी भाई क्या बातें कर रहे हो, सच बता रहा हूँ भाई, इंसानों की तरह हो गया वेदर भी आजकल, पल में बदलता है, पता भी नहीं लगेगा आपको। मौसम बहुत ही बढ़िया और अब हम रुके हैं एक छोटे से टी ब्रेक के लिए और मौसम देख के हमसे रहा नहीं गया और हमको दिख गई चाय की टपरी। बस एक ही चीज़ की कमी है, चाय के साथ पकौड़े, तो मतलब समा ही बन जाएगा। अभी ओरछा रह गया तकरीबन यहाँ से अस्सी नब्बे किलोमीटर के आसपास, आराम से एक डेढ़ घंटे में पहुँच जाएंगे। और जहाँ पे हम जा रहे हैं, यशवंत ने वो जगह रिकमेंड करी है, अगर उसके बताने के हिसाब से वो जगह वैसी ही निकली, आँख में कुछ गिर गया तो भाई साहब मज़ा ही आ जाएगा। अभी भोपाल की लैंग्वेज में हम बोल रहे थे कि भैया कुछ भोपाल की लैंग्वेज में बोल के दिखा दो, तो भोपाल में जैसे आप किसी भी दोस्त से मिले जो भोपाल से काफ़ी दूर रहता है, जैसे फॉर एग्जांपल मुंबई, जब वो भोपाल वाले दोस्त से मिलेगा तो कैसे बात करेगा, अब भैया भोपाल की बहुत याद आ रही है। तो ये जब मैं बोलता हूँ तो वो भी हंस पड़ता है। क्या बढ़ाओ मात्रा चाय की, दूसरा कप है ये मुर्गन। आपका एक जो शॉट आया ना वो हेलमेट में, कातिल है एकदम। अच्छा, वो आपको दूंगा स्लो मोशन करके। चाय पी के ऐसी एनर्जी आई है बॉडी में कि भाई पूछो मत। और वेदर ने ऐसी अपने को एनर्जी डाली है एक एक्स्ट्रा वाली, जो वो पावर पॉइंट नहीं होते, जैसे वो मारियो में पावर नहीं लेके बड़ा सा हो जाता था ना, वो हो गया लग रहा है। मज़ा आ गया भाई साहब। हवा सामने की नहीं लग रही है, पता है मेरे को, सामने की पूरी प्रोटेक्टेड है, मगर इधर से मेरे जो राइट से हवा आ रही है ना ऐसे, ये मेरे को लग रही है इस तरफ से। अब इसको कौन बचाएगा, अब इधर के लिए कौन सी विंडशील्ड लगाऊं भाई। तभी मैं कह रहा था भाई नेचर नेचर अपने पे आ जाए तो किसी की कुछ नहीं चलती, चाहे आप कुछ भी लगा लो, मगर नेचर को एंजॉय करते हुए चल रहे हैं भाई अब, no regrets at all. Gurdwara Sahib, Waheguru ji दा खालसा, वाहेगुरु जी दी फतेह, सत श्री अकाल। चलो जी, अब हमारा सफ़र और अच्छा हो जाएगा क्योंकि हमें मिल चुकी हैं ब्लेसिंग्स।
आदमी को आजकल क्या चाहिए भाई, दो तीन दोस्त, मोटरसाइकिल, वेदर और फ्यूल टैंक एकदम फुल। <laughs> बारिश शुरू हो चुकी है, it's raining. मज़ा आ रहा है, इतने तक होती रहे तो ठीक है, थोड़ी तेज़ होगी तो मेरे को गोप्रो अंदर रखना पड़ेगा। वाह भाई साहब, ऐसे वेदर में राइड हो रही है, मतलब मज़ा आ रहा है ज़िंदगी का। <laughs> अच्छा लग रहा है यार। ड्रोन लेना है यार मेरे को भी एक, बहुत दिनों से सोच रहा हूँ मैं, मगर हर बार जिस दिन डिसाइड करता हूँ लेना उस दिन हो जाता है यार, किसी दोस्त से बात हो जाती है, वो कहता है यार मैं दिला दूंगा, और उसके बाद गोली। एक हमारे बहुत ही प्रिय मित्र हमारे लिए ड्रोन का इंतज़ाम कर रहे हैं। वो मित्र हमारे साथ थोड़े दिन पहले राइड पे भी थे। गैस करो कौन, कमेंट्स में वेट करूँगा नाम बताने की। रोहित सर आए हमारी VSTROM पे, टाइगर ऑन VSTROM, और हम असली टाइगर पे। वैसे असली टाइगर सर ही हैं। चलो जी। अरे भाई साहब किस पे आ गया हूँ मैं अब। ये थ्री सिलेंडर इंजन क्या कमाल का इंजन है यार, मज़ा आ जाता है इसको चला के। मतलब जब आप थ्रॉटल देते हो ना, you can feel the power, अपनी लेग से लेके वो दिमाग तक चढ़ता है। बारिश हो रही है और शायद मेरे को लेंस बार बार साफ करना पड़े, hope you don't mind my friends. ये है टाइगर का पावर। <laughs> ओह my God यार, इस बाइक को चलाते हुए लिटरली डर लगता है कई बार, क्योंकि यार इतनी ट्रिमेंडस पावर है ना इसमें। तो हालांकि कंट्रोलेबल है, मगर एकदम मतलब जैसे ही आप इस पे बैठेंगे फॉर the first time और फॉर the second time, तो बाइक आपको ये मतलब it will shock you completely. क्या पावर है यार, my God. <laughs> मतलब ऐसा थ्रिल आता है ना, मैं बता नहीं सकता यार आपको। वाह, अपनी बाइक भी कम कमाल नहीं लग रही है, मस्त लग रही है पूरे लगेज सेटअप के साथ। मेरे को यार हमेशा से सॉफ्ट लगेज कैरी करना अच्छा लगता है। शायद कभी फ्यूचर में, शायद बहुत कम चांस है अगर पैनियर लगवाऊँ तो, या टॉप बॉक्स फॉर इंस्टेंस, मतलब मैं कर सकता हूँ मगर प्रेफर नहीं करूँगा। हाँ ट्राई करना ज़रूर चाहूँगा, क्योंकि यार ट्राई करना चाहिए, मगर I usually prefer to keep the bike light. मैं बाइक को हमेशा लाइट रखना पसंद करता हूँ भाई।
मेरे को भी शायद अपनी बाइक में हैंडल बार राइजर्स डालने पड़ेंगे, क्योंकि इसमें लगे हैं रॉक्स के राइजर्स, और रॉक्स के राइजर्स बहुत अच्छे होते हैं ड्यूरेबिलिटी के हिसाब से अगर आप देखें, and it's like one of the best brand for handle bar risers. तो एकदम मैं अपराइट बैठा हूँ, मेरी बाइक में पोजीशनिंग बहुत अच्छी है VSTROM की, मगर थोड़ा सा मैं आगे की तरफ हूँ, तो अगर हैंडल बार थोड़ा सा उठ जाएगा, मेरी तरफ को आ जाएगा, तो I will be at a more comfortable position. थोड़ा सा पावर टेस्ट करने का मेरे को पे थोड़ा वो हो रहा है बार बार, मतलब करूँ क्या? वाह that scream. <laughs> ये टाइगर जब रोर करता है भाई क्या आवाज़ करता है। सुबह जब आज हम लोग उठे तो हमें लगा भाई मौसम ने हमारा साथ छोड़ दिया, मगर फिर से हमारा हाथ थाम लिया गया और क्या मस्त मौसम हो चुका है। तीनों हम लोग एकदम मतलब मस्ती में चल रहे हैं। जापानीज इंजन्स की सबसे प्यारी बात यार मेरे को यही लगती है, जो इनकी कामनेस और रिफाइनमेंट है ना, नेक्स्ट लेवल है यार, next level. Hats off to them. मज़ा आ जाता है मतलब बाइक चला के यार। इनकी आप बाइक चला लीजिए, गाड़ी चला लीजिए, अलग लेवल का फन आता है चलाने में। क्योंकि जब आप लॉन्ग टूरिंग करते हो ना यार, specially on the bike, so you need that refinement और जो कामनेस है, वाइब्रेशंस का तो नाम और निशान तक नहीं है भाई बाइक में। तो यही आपके जो मतलब बॉडी फटीग हो जाता है ना मोस्टली, तो इंजन अगर रिफाइन रहेगा तो बॉडी फटीग बहुत ही कम होता है। मतलब जो नॉर्मल है, आप कहीं ट्रैवल कर रहे हैं, वो जो बायोलॉजिकल है वो तो देखो उसको तो कोई नहीं रोक सकता, मगर जो बाइक के थ्रू होता है ना वो नहीं होता इसमें। इतनी मतलब मज़े में चल रहा हूँ ना मैं आपको बता नहीं सकता। आराम से बैठा हूँ, जैसे सोफे पे बैठा हूँ, और ऐसे बाइक मतलब ऐसे लहराती हुई जा रही है कसम से, जैसे पानी होता है ना ऐसे। ओरछा में हम लोग एंटर हो चुके हैं। वाह यार क्या मस्त रोड है एकदम, यहाँ पे मिजाज ही बदल गए मौसम के। और देखते हैं आगे चल के, भाई साहब एमपी मतलब ख़जाना है। ये सारी चीज़ें हमने देखी नहीं यार कभी, और ना कभी सोचते थे कि यार ऐसी जगह भी मतलब आना भी चाहिए। और एमपी यार बहुत बड़ा है, अभी तो मुझे I am not sure Pachmarhi हम कल जा पाएंगे, क्योंकि कल वहाँ पे नाइन्टी परसेंट बारिश लिखी है मतलब। और इसमें क्या हो रहा है ना, जो वाटर लॉगिंग हो रही है वो बहुत ज़्यादा हो रही है। देखते हैं, चलो देखो ऐसा सच कुछ भी प्लान नहीं है, जो चीज़ भी होगी, क्योंकि वेदर के अकॉर्डिंग अगर हम मैं आज से प्लान बना लूँ और कल वो चीज़ ना हो तो मतलब मुझे नहीं समझ आती ऐसे। तो कल का डिसाइड होगा कल सुबह क्या करना है। ये बड़ा एकदम डेंजर सा अंडरपास आ गया भाई।
चलो जी, यहाँ पे सामने है नदी, ये है अमर महल। भाई साहब क्या जगह है, वाह। ले चलूँ? आ जाओ आ जाओ आ जाओ। रिसेप्शन किधर है? पहले यहाँ लगा देते हैं।
कहाँ कहाँ तक है ट्रिप आपका?
वैसे तो मांडव तक था, मगर उधर वेदर थोड़ा ज़्यादा ख़राब है। मांडू जी, इंदौर के पास।
भोपाल के आगे, इंदौर के पास। उधर तो बारिश, हम तो खुद भोपाल से ही हैं।
उधर से उधर बहुत बुरी हालत है शायद
बारिश नहीं, वहाँ कंटिन्यू। हमने सोचा था यहाँ ज़्यादा अच्छी बारिश, हम तो कल आए थे यहाँ पर, तो यहाँ एंटर हुआ और बारिश ख़त्म।
जी। हाँ, और उधर बहुत है।
उधर कंटिन्यू बारिश है आज, मतलब हम तो घर से बाहर और आई के कंटिन्यू बारिश और ठंडा वेदर, यहाँ तो पूरा चिप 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 हो रहा है एकदम।
हाँ, मैंने हमारे जानने वाले ने बताया कि अरे भाई साहब, अरे भाई, अरे भाई, अरे भाई, ओ भाई साहब, नहीं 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 नहीं, खेलने के लिए आ रहे हैं आप, बहुत प्लेफुल होते हैं ये। दो दो, क्या नाम है इनके?
सिम्बा सोफी, सिम्बा सोफी।
क्या चीज़? सिम्बा और Shobi, how are you boys? अरे तेरी भाई, ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, बस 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 बस, चलो, okay, it's okay, it's okay, calm down baby. <laughs> अभी हम ग्वालियर से आ रहे हैं, वहाँ पे भी सेम कलर का ही है उनके पास भी, जंबो। यशवंत भाई, तुमने हमारी आदतें बहुत ख़राब कर दी हैं, रूम के बाहर एकदम बाइक करवा करवा के पार्क। अब हम कहीं भी जाते हैं हमको होती है प्रॉब्लम। <laughs> क्या चल रहा है sir?
T R U I M P H,
T R U I M P H
Triumph. कहता कहता स्पेल चेक।
कौन कह रहा था?
पास पेपर में वीडियो, पास पेपर में फोटो आई हुई है।
अच्छा अच्छा समझ गया, वो जो बजाज की बाइक आई है उसकी।
हाँ, उसमें एक्चुअली स्पेलिंग मिस्टेक है।
नहीं वो सर वो फेक है एक्चुअली, वो जो ट्रायम्फ के स्पेलिंग है ना, ये मतलब वो फोटोशॉप करी हुई इमेज है, जस्ट मतलब वो डिफेम करने के लिए।
हो नहीं सकता,
ऐसा हो ही नहीं सकता सर, इतनी बड़ी बाइक लॉन्च हो रही है, ऐसा थोड़ी स्पेलिंग मिस्टेक कर देंगे।
टर्बो चार्ज भी है। अच्छा,
बाइक नो डाउट ये बहुत अच्छी निकाली इन्होंने। अब स्टैंडर्ड्स है ना, ट्रायम्फ के स्टैंडर्ड्स मीट हुए हैं।
टर्बो चार्ज, Turbo charge
turbo charge <laughs> दो मॉडल आए, मुझे तो स्क्रैम्बलर वाला ज़्यादा पसंद है।
rocket की तरह जाएगी।
ये चल रहा है प्रोफेशनल शॉट विशाल सर का। अरे पूल भी है, मगर पूल की टाइमिंग ऑलमोस्ट ख़त्म होने वाली है। अरे वाह, ग्रीनरी देखो।
चिड़ियों की आवाज़ आ रही है आपको? ची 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 पीछे से देखो, हाँ आनंद आ गया एकदम। बहुत कम सुनने को मिलती है आपको, शहरों में तो बिल्कुल नहीं मिलेगी आवाज़ सुनने को आपको चिड़िया की, बिल्कुल भी। वहाँ तो मतलब गाड़ियों के हॉर्न में और शोरों में ये चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं भाई। बिल्कुल एकदम पीस हो रखी है यहाँ पे, बिल्कुल पीस। हल्की हल्की सी हवा अब चलनी शुरू हुई है, हवा चल जाए ना मतलब मज़ा आ जाएगा। ये देखो, हाय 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 हाय, मज़ा आ गया भाई साहब। अपनी लैंग्वेज में बातें कर रहे हैं अभी। क्या खाएंगे?
टाइम क्या हो रहा है ये?
रोगन जोश।
टाइम क्या हो रहा है?
टाइम टाइम बताओ। सात बज के आठ मिनट आठ मिनट ऊपर हो चुके हैं स्केड्यूल से।
क्या बात करो तुम लोग?
सात बजे सर डिनर कर लेते हैं एक्चुअली, तो आज लेट हो गया थोड़ा।
पूल में जाना था ना,
सात बजे पूल में नहीं जाना था, पूल तो बंद हो गया साढ़े सात बजे। मेरा मन सा नहीं कर रहा पूल में जाने का, पता नहीं क्यों।
अरे वहाँ पे इन्फेक्शन हो जाता है पूल में जाके।
ऑर्डर करो कुछ ना कुछ खाते हैं, बहुत तगड़ी भूख लगी है।
तो थोड़ा वाटर बीटर पूरा लगा अंदर ना, उसमें पानी डाल के।
हाँ वो पूल बना लो, अंदर है वो पूल है, उसमें टब है, मतलब उसमें भरो पानी, उसको बना लो पूल। डिनर के बाद जी आया है गुलाब जामुन, और इसमें है क्या है इसमें, इसमें है अरे गुलाब जामुन और आइसक्रीम का कॉम्बिनेशन। तो भाई साहब खाना वगैरह हो गया, डिनर ऑलमोस्ट डन। और मैंने सोचा थोड़ी सी वॉक कर लेता हूँ डिनर के बाद, नॉर्मली मैं कर लेता हूँ घर में, मगर कल और परसों नहीं हो पाई, खाए और सो गए भाई साहब। मतलब जो अमेजिंग टाइम हम स्पेंड करते हैं ना ग्वालियर में यशवंत के यहाँ, that's totally priceless. और सबसे अच्छी चीज़ बताऊँ, मेरे को घर जैसा फील होता है कि मैं घर जा रहा हूँ अपने। मेरे को ये नहीं है कि हाँ मैं होटल में जा रहा हूँ, मेरे को लगता है मैं अपने घर जा रहा हूँ। और यशवंत की मम्मी जो चिकन और मटन बना के खिलाती हैं, मतलब हम जैसे ही पहुंचने वाले होते हैं, जब भी मैं जाता हूँ या जैसे हम लोग इस बार गए थे, तो हमारे जाने से पहले सनी भाई मम्मी ने बिरयानी बनाई है, मम्मी ने चिकन बनाया, कल आंटी जी ने हमें मटन बना के खिलाया, मतलब out of the world. Vishal sir और रोहित सर तो उनके कुकिंग के फ़ैन हो चुके हैं। बाकी यार देखो जो एंटिसिपेटेड था वही हुआ, मतलब रेनफॉल का जो प्रेडिक्शन था थोड़ा सा देखो पता तो था ही हमको, मगर हम लोग सोच रहे थे थोड़ा सा चांस ले लेते हैं। अब हुआ ये कि कंडीशंस ऐसी हैं कि आगे जाना पॉसिबल नहीं है, ना ही मांडू और ना ही पंचमढ़ी। बहुत ज़्यादा वाटर लॉगिंग हो रही है। यहाँ पे भी दो लोग गेस्ट हमको मिले अभी शाम को, वो बता रहे हैं देखिए आप जाने को जा सकते हैं मगर बीच में आपको पूरी रेनफॉल मिलेगी। और यार देखिए अगर weather gods are not favourable तो नेचर से लड़ने का कोई फ़ायदा नहीं है।
आप नहीं जीत पाओगे। तो यार we should respect that, we should respect the nature gods and accept it that way. कोई बात नहीं, दोबारा से आ जाएंगे, कोई ऐसी बात नहीं, मगर फिर भी we are not giving up. कल सुबह ट्राई करेंगे, देखते हैं वेदर फोरकास्ट कैसा है और सुबह सिचुएशंस अगर फेवरेबल हुई तो हम चलेंगे, वरना देखते हैं जो भी होता है। ठीक है जी। तो अगर आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब यार कर देना। और इस बार कोशिश है कि काफ़ी अच्छी अच्छी राइड्स होंगी, लॉन्ग राइड है अभी तो ये राइड मतलब एक तरीके की एक लेजर राइड बोल सकते हैं इसको। थोड़ा सा बाइक से भी मेरे को अपना कनेक्शन बिठाना था, बाइक से कनेक्शन में आ गया हूँ अभी। तो जो अपनी नेक्स्ट लॉन्ग राइड आने वाली है बहुत जल्दी ही, अब वेट नहीं होगा, बहुत जल्दी आएगी, तो उसमें ज़्यादा प्रॉब्लम मेरे को नहीं होगी। तो चलिए बाकी जो भी चीज़ें होंगी आप लोगों को सारी मैं बताता ही रहता हूँ, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में कल सुबह, और ओरछा को थोड़ा सा एक्सप्लोर करने की कोशिश करते हैं, आपको भी दिखाते हैं, खुद भी देखते हैं। You guys take care, have a nice day and bye bye.